अगर आपको भी सुबह के समय ज़्यादा नींद आनी महसूस होती है, बड़े खराटे आते हैं, मुंह सूखता है, गले में खराश होती है और साथ ही सुबह सुबह सिर दर्द भी होता है, तो सावधान हो जाएं, आपको sleep एपनिया हो सकता है। दरअसल अमेरिकी राष्ट्रपति Joe Biden भी इसी प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं। 80 साल के Joe Biden की सेहत को लेकर सवाल उठ रहे हैं कि वो अगला राष्ट्रपति चुनाव लड़ पाएंगे या नहीं। खैर, ये बात तो अलग है, लेकिन Joe Biden जिस प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं उसे sleep एपनिया कहा जाता है। तो चलिए आज इसी बीमारी से जुड़ी कुछ बातें जान लेते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि sleep एपनिया होता क्या है। sleep एपनिया एक विकार है जिसमें नींद के दौरान 10 सेकंड के लिए नींद रुक जाती है। इनमें से सभी अधिकांश obstructive sleep apnea से पीड़ित हैं, जिसमें कमजोर टिश्यूज की वजह से सांस की नली बाधित हो जाती है। विशेषज्ञों का कहना है कि यह समस्या वैसे तो बड़ी उम्र के लोगों की होती है, लेकिन युवाओं में भी कई बार गंभीर रूप से देखी जा सकती है। नजरअंदाज करना हो सकता है आपको खतरनाक। इस विकार की खास बात यह है कि देखने में सामान्य सा लगता है और कई बार तो लगता है कि समस्या है ही नहीं, लेकिन अगर समय रहते ध्यान न दिया जाए तो इसे सेहत संबंधी गंभीर समस्याएं जैसे कि हाइपरटेंशन, दिल के रोग, टाइप 2 Diabetes, depression, यहाँ तक कि जल्दी मृत्यु भी हो सकती है। आइए इसके कुछ लक्षण और सावधानियां भी जानते हैं। इसके लक्षणों में नींद का चक्र बाधित होना, दिन के समय ज्यादा नींद आने जैसा महसूस करना, बड़े खराटे, मुंह सूखना, गले में खराश होना, सुबह सुबह सिर दर्द जैसी समस्याएं शामिल हैं। इसके उपचार का पहला उद्देश्य सामान्य तौर पर सांस लेना बताया जाता है। इसके लिए अच्छी नींद लेना जरूरी है। वजन कम करना भी फायदेमंद है, जिससे मुंह, जीभ और गर्दन का हिस्सा कम हो सके। कभी-कभी सर्जरी की भी इसमें जरूरत पड़ती है। इस विकार के इलाज के लिए कुछ उपकरणों का उपयोग किया जाता है, जबकि गंभीर हालत में सर्जरी की भी सलाह दी जाती है। इसके अलावा पोजीशन थेरेपी, करवट लेकर सोने को प्रोत्साहित करने जैसे उपाय भी हवा का प्रवाह बेहतर कम करने में सहायक हो सकते हैं। लेकिन आपको बता दें, एक्सपर्ट्स के मुताबिक Joe Biden को ठीक होने के लिए CPAP की सलाह दी गई थी। अब आइए ये जानते हैं कि CPAP होता क्या है। Joe Biden को जून में इस विकार से बहुत समस्या हुई थी। तब व्हाइट हाउस ने उनके sleep एपनिया से पीड़ित होने की बात को भी स्वीकारा था। तब उनके इलाज के लिए अपनाई गई continuous positive airway pressure therapy की खूब चर्चा हुई थी। इसमें एक मशीन के जरिए हवा का लगातार दबाव बनाया जाता है, जिससे खासतौर पर सोते समय सांस की नली में हवा के प्रवाह के लिए दबाव बना रहे। बता दें, Joe Biden को sleep एपनिया के लक्षण साल 2008 से दिखाई दे रहे हैं। CPAP का उपयोग भी इस तरह की समस्याओं में बहुत आम बात है। हाल के कुछ समय से बाइडन की दूसरी बार अमेरिकी राष्ट्रपति के चुनाव लड़ने पर सवाल भी उठाए जा रहे हैं। इस समय वे अमेरिका के सबसे उम्रदराज राष्ट्रपति हैं और ओपिनियन पोल में भी लोग उनकी उम्र और सेहत को लेकर संदेह में हैं। आपका क्या कहना है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं।